ग्यान गोदावरी की इस आनलाइन यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है और हमने TGT के नागरिक सास्त्र यानि सिविक से जुड़े पार्ठे करम पे पिछले तीन-चार दिनों में हमने तीन-चार वीडियो आपको उपलब्द कराए हैं उसी करम में आज जो है हम अगरा पास्चात राजनीतिक विचारकों से जुड़ा वीडियो जो है आपके सामने लेकर आये हैं हमारी चर्चा की स्रिंख्रा में हमने प्लेटो के विभिन आरंभिक जीवन और राजनीतिक विचार से जुड़े टॉपिकों को लेकर आपके सामन हमने वीडियो में प्रस्तुत किया है और आज उसी करम में हम आगे बढ़ने की कोसिस करेंगे आपको टीजीटी के नागरिक सास्त्र से जुड़े टापिक के बिविन वीडियो इस चैनल के माध्यम से मिलते रहेंगे लेकिन आप चुगी ज्याम की अभी फार्म नहीं आया है और उमीद थी कि अक्टूबर लास्ट में आ जाएगा लेकिन ये माध्यमिक सिक्षा सेवा चैन बोर्ड अपने हिसाब से कदम उठाता है अपने ही गती से फार्म देता है लेकिन हमें किसी भी एक्जाम की आगे की तैयारी जो है वो एक उचित समय लेकर करना चाहिए क्यो एक मुश्किल बारा प्रयास हो जाएगा इसलिए हमने जो है नागरिक सास्त्र पे आपके समख्षे वीडियो लेकर आए हैं और हम चाहेंगे कि आप जो लोग भी टीजीटी समाजिक विश्यों से भागेदारी करेंगे टीजीटी के एक्जाम में वो नागरिक सास्त्र से जुड़े वीडियो स्वें तो देखे ही और अपने दोस्तों को भी सेयर करें ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को आप डिस्टिब्यूट करिए और ज्यान गदावजी चैनल को आप लाइक भी करिए सबस्क्राइब भी करिए और वेल आइकन बटन दबा के नोटिफिके जो छोटे पार्ट में मिले जिससे आप कम समय लगाकर टू दी पॉइंट उस एरिया को तयार कर सके क्योंकि जीवन में लोगों के लिए बहुत से काम है और उस काम में थोड़ा सा समय अपने लक्ष के प्रती भी आप निकाल सकें इसलिए हम इस वीडियो को आपको लगता देने का प्रयाज कर रहे हैं और उसी क्रम में आज जो हमारी चर्चा है वह प्लेटो के सिक्षा प्रणादी पर है हमने प्लेटो का आरंबिक जीवन एक वीडियो में आपको दिया है प्लेटो के नया सिधांत क्या है इस पर भी हमने आपको एक वीडियो दिया है अगर वी कि लिए उन्हों ने समपूर समाज के लिए दो लक्षों को निर्धारित किया और पहला लक्षा सिक्षा वहस्ता कैसे होनी चाहिए समाज की और दूसरा जो लक्षव नहों ने रखा वो था परिवार एवं परिवार के अमतरगत उन्होंने इस्तरी को विशेश लक्षित करके अपना चिंतन प्रस्तुत किया परिवार एवं संपती का साम्नेवाद और हम आज संपती का साम्नेवाद और हमारी जो चर्चा होगी वो आज प्लेटो की सिक्षा बेवस्था पर होगी कि प्लेटो अपने आदर से राज जी को प्राप्त करने के लिए कैसी सिक्षा बेवस्था संचालित करना चाहता था कैसी सिक्षा ब्यवस्था राज जी या समाज में इस्थापित करना चाहता था प्राची नीनावनी विचारत जैसा आप जानते भी हैं कि राज जी और समाज में कोई अंतर नहीं करते हैं तो हमारी जो चर्चा होगी वो सिख्षा बेवस्था पे होगी और इसको जीवन काल के हिसाब से बांट कर वो आरंध करते हैं जीवन काल के हिसाब से बांट से देखते कैसे हैं कि वो बांट के प्लेटो अपना पहली जो हमारी होगी वो एक से 11 दस वर्ष इन्होंने इसको माटा है कि जब बच्चा आस्तित्तु में आएगा यानि बच्चा जब पैदा होगा ये इस बालक और वाली काहों दोनों के लिए है उसको उसकी परिवार से ले लिया जाएगा और राजी के सरक्षण में उसकी सिख्चा बेवस्थारम होगी तो पहला जो दस वर्ष की सिख्चा होगी वो फीजिकल एजुकेशन सारीरिक सिख्चा इसमें जो ओर दिया है फीजिकल एजुकेशन का उनका मतलब ये था कि प्रतीक विद्याले में ब्यायाम साला और खेरकूद का मैदान होगा और उससे बच्चों का सारेरिक विकास इतना अच्छा हो जाएगा कि आने वाले समय में वो किसी रोग से बच जाएगा और उसको चिकित्सा सुगधा की जोड़त नहीं होगी यानि सरीर से वो बड़ी हिस्ट पुष्ट होगा अचुकी प्लेटो खुदी सरीर से हिस्ट पुष्ट थे तो हर आने वाले प्ली को वो हिस्ट पुष्ट ही बनाना चाहते थे अब उसके बाद देखते हैं फिर अग संगीत की सिख्षा दी जाएं संगीत की सिख्षा से क्या होगा उनका यह मानना था कि जब सालेरी के हिस्ट पुष्ट वाले ब्रक्ति को संगीत की सिख्षा दी जाएगी तो उसके मन मस्तिक्स में कुमलता का स्रिजन होगा यानि संबेदना लोगों के प्रती बढ़ेगी बेदात्मक्त बेवहार करेगा यानि संगीत की सिख्षा 11-15 वर्ष में दी जाएगी और इसी के अंतरगत उन्होंने कहा कि विज्ञान कि गणित कि वह इतिहास इन तीनों की सिख्षा संगीत के माध्यम से दी जाएगी यानि गीतों के रूप में इन तीनों चीजों को लोगों के समझ प्रस्तुत किया जाएगा बच्चों को जिसे वो आसानी से समझ सकें और उनका एक अप्रोच समाज के प्रती डेवलप हो फिर उन्होंने 15 वर्ष के बाद 16 से 20 वर्ष में नैतिक सिख्षा पर बल दिया है यह जब नैतिक सिख्षा 16 से 20 वर्ष में लोगों को दी जाएगी 20 वर्ष की अवस्था में जो भी बालक बालिक आये रहेंगे उनकी एक परिक्षा होगी और जो लोग परिक्षा में फेल हो जाएंगे उनको वापस भेज दिया जाएगा और वो किस सेरी में आएंगे तो हमने फ्लेटो की न्याय ब्यवस्था का जब बर्गी करण पहा तो उसमें उपरिक्त समाजिक बर्गों की पहचान की थी और ये तीन बर्ग थे समाजिक बर्गों में हम देखते हैं कि कौन-कौन तीन बर्ग थे इन तीन बर्गों की चर्शा उन्होंने अपने पाठिक्रम में ही थी न्याय ब्यवस्था के अंतरग तो ये तीन बर्ग थे उत्वपादक बर्ग दूसरा बर्ग था साइनिक बर्ग और तीसरा था दार्शनिक बर्ग तीसरा था दार्शनिक बर्ग जब 20 साल की उमर में एक्जाम होगा पदिक्षा होगी जो लोग फेल हो जाएंगे यानि अनुत्रिन हो जाएंगे उनको उत्वपादक बर्ग की सेरी में रख दिया जाएगा उनको आगे नहीं पढ़ाय जाएगा और उत्वपादक बर्ग में इनके इसाब से सामलित हैं कारिगर किसान मिस्तिरी जो उत्वपादन का काम करते हैं ऐसे लोग इनकी सिख्षा जब फेल होने वाले हैं उनको इस सेरी में डाल दिया जाएगा अब अगली सिख्षा जो है वो 20 वर से आरंब होगी और वो सिख्षा होगी 20 से 30 साल की वो सिख्षा 20 से 30 साल की होगी अब उसमें हम देखेंगे कि 20 से 30 साल की सिख्षा में किसको वो समलित करते हैं 20 से 30 वर्ष 20 से 30 वर्ष की जो सिख्षा दी जाएगी उसमें दू वर्ग सामिल होंगे सैनिक बर्ग और दासनिक बर्ग बुद्पादक बर्व 20 वर्ष की परिक्षा में फेल होने के बाद वो वापस चला गया जो पास हुए लोग वो 20 ये 30 वर्ष उनको सिख्षा दी जाएगी और इसमें जो है सिख्षा होगी साधिरिक शारित्रिक वह मांसिक ये तीन चीजों की मजबूती प्रदान करने के लिए ये सिख्षा प्रदान की जाएगी 20 से 30 वर्ष और 20 से 30 वर्ष में सिख्षा के पश्चार तीसमें वर्ष की जाम होगा तीसमें वर्ष एक एक एक्जाम होगा और इस एक्जाम में जो लोग अनुत्रिन हो जाएंगे यानि फेल हो जाएंगे उनको साइनिक वर्ष के रूप में परिवर्टित कर दिया जाएगा तीसमें वर्ष में जो लोग फेल हो जाएंगे जो लोग पास होंगे वो तीसरा बर्ग जो दार्सनिक बर्ग है उसकी तरफ अपना कदम बढ़ाएंगे और 30 से 35 साल की उम्र में जो है देखते हैं कि इस चीज़ की सिख्षा दी जाएगी 30 से 35 साल की उम्र में 30 से 35 वर्ष दर्षन सास्त्र की सिख्षा होगी दर्शन सास्त्र की शिक्षा होगी दर्शन सास्त्र की शिक्षा दी जाएगी और 30 से 35 वर्ष में दर्शन सास्त्र की शिक्षा दी जाएगी और 35 से 50 वर्स में ये लोग दर्सन सास का पूर्ण ज्यान प्राप्ति करके जीवन की अथार्थ समस्याएं जो जीवन की समस्याएं हैं उनको जूजने के लिए उनको वापस भेज दिया जाएगा कि वो आप बेवहारिक जगत में अपने सिख्षा का कितना बहतर उपयोग करते हैं उसको आप दिखाईए जाकर और 50 वर्स के उम्र में जो लोग दर्सन सास्त का पूर्ण ज्यान प्राप्ति कर लेंगे और अपनी उस ग्यान को वेवहारिक रूप में धाल कर समाज की समस्याओं का समधान करने में सक्षम होंगे तो वो दर्सनिक सासक बनेंगे लेकिन चुकिंगी ये दर्सनिक सासक जो है दार्सनिक सासक जो है वो मुह माया से मुक्त होंगे और जब ये मुह माया से मुक्त होंगे तो अपने आप ये सासक नहीं बन जाएंगे प्लेटो का कहना है कि आम जनता जब इनसे अनुने बिने करे कि आप आके सासन की बाग जोर समहा लिए तब ये दार्सनिक सासक बनेंगे यानि जो सासक दर्सन सास का ज्यान प्राप्त करके और सासन का अधार से ज्यान बनाएंगे उसको जो है वो सासक के रूप में जनता के अनुने बिने पे यानि जनता द्वरान रोध करने पे उन्हें सासक के रूप में नियुक्त किया जाएगा ये प्लेटो की सिख्षा प्राली है, प्लेटो की सिख्षा प्राली का मकसद ही यही था कि आदर्स राज्य के लक्ष को कैसे प्राप्ति किया जाए लेकिन इसकी आलोचना इस बिंदूंपे होती है कि 50 वर्स की उम्र तक क्या कोई व्यक्ति पढ़ाई करता रहेगा और दूसरी बात है कि उस समय जो जीवन प्रत्यासा थी वो असी सिले के सो तक थी लेकिन आज के समय में जीवन प्रत्यासा 65-70 के बीच है अगर अपना सम्पून जीवन काल का 50 वर्स वर्द्यान और ध्यापन में ब्यतित कर देगा तो फिर बाकी उसकी जिन्दगी का क्या होगा ये आधुनिक संदर में इसकी आलोशना देखी जाती है लेकिन किसी भी विचारक की समसामईक संदर्बों में जानकारी आवस्यक है कि अपने समसामईक संदर्बों को ध्यान में रखकर उन्होंने किस तरह की सिक्षा प्राली को डेबलप करना चाहा और ये सिक्षा प्राली का उनका मूल मकसद ही था कि हम आधर्स राजी को कैसे प्राप्त करें और इसमें सिक्षा प्राली के द्वारा मनुस्यों का स्रिजन जो है मनुस्यों को किस रूप में गढ़ा जाए कि वह आदर्स राज्जी के खांचे में फिट वैठ हैं जिससे हमारा एक न्यायपूर समाज और राज्य प्राप्त किया जा सके और आज के वीडियो में जो है हमने प्लेटो के सिख्षा पढ़ाली पे चर्चा की अगला वीडियो हम प्लेटो से जुड़े उनके इस्तरियों एवं संपती का सामेबाद पे चर्चा करेंगे और आधनिक सामेबाद से उसकी तूलना करेंगे और फिर उनका जो सब आइडियल स्टेट है कि जब वो आदर सराजी की परिकल्पना को बेवहारी की रूप देने में सफल नहीं हो पाए उसको बेवहारी की रूप देने के लिए जो कमजोरियां आ गई जो अर्चने आई उसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने उपाद और सराजी की परिकल्पना प्रस्तूत की उसकी चर्चा हम करेंगे तब आज की लिए बस इतना ही नमस्कार जय हिंद